सुप्रभादम, पाच मई 1908 को अलिपूर की जेल में प्रवेशित हुआ, करांती कारियों का मस्तिश्क जो था, नौ फीट बाई पाँच फीट के कख्ष में मुझे एकदम अलग रखा गया, भगवती का समरण कर आरत भाव से प्रार्थना की, जगन माते मेरा जीवन करम आप ही निर्धारित करो, मेरा बुद्धिभरंश दूर करो, आश्चर्यम मुझे आमूल चुल परिवर्तन का अनुभव हुआ, तब तमन एकदम शान्त होकर परमसोख का अनुभव प्रतीत होनी लगा, लेले महराज के द्वारा मारगदरशित ध् अभ्यास आरंब किया, जील की दिवारों की और जब कभी मैं ताकता, तो उन उची दिवारों में मैं बद्ध हूँ, यहाँ प्रतीत ना होता, मेरे आजू-बाजू साक्षात वासुदेव स्रीकृष्ण खड़े है, यह अनुभव मुझे आता, वरक्ष के तले जब मैं ग देवम सर्वमिती इसी की अनुभूती हुई, कमरे के बाहर प्रभू स्वयम खड़े है और पहरेदार का काम कर रहे हैं, ऐसा प्रतीत हुआ, विश्वरूप दर्शन की अनुभूती हुई, जिस खरदुरे कंबल पर सोना पड़ता, निद्रा लेते समय, साक्षात भगवा स्री कृष्ण अपने बाहु पसा रहे हैं, ऐसा अनुभू होता, कारा ग्रह में प्रत्यक्ष योगेश्वर स्री कृष्ण ने हाथों में भगवत गीता रखी, इश्वर ये शक्ति ने अंतरंग में प्रवेश कर गीता प्रणित साधना के लिए सक्षम बनाया, कारा ग्रह के बंदी गुनेगारों में प्रत्यक्ष वासुदेव विराजित हैं, यह अनुभू मुझे आता, गीता का मर्म यतार थरीती से समझाने के लिए शायत भगवान को कारा ग्रह योग्य लगा होगा, रोज सुभय स्नान के पश्चात एक कोने में घंटों तक मैं शिर्शासन का अभ्यास करता, एक दिन पंगाल की गवर्नर मिस्टर बेकर हमारे वाड का निरिक्षन करने हे तु आये, उन्होंने मुझे शिर्शासन करते हुए देखा, आधे घंटे तक वे देखते ही रह गये, प्रतिसाद का आभाव था, वे वहां से चल पड़े, एक बार ध्याना वस्ता में मेरे मन में विचार आया, क्या शरीरोत थापन समान सिध्धी सच है? दूसरी ही क्षन मेरा शरीर ऊपर उठने लगा, एक दन तुरूंक का अधिकारी देखने आया, निरिक्षक को मेरा आसन तो दिखा, लेकिन मैं वहां नहीं था, उसे लगा, शायद कैदी मुझे चट के पास देखा, मैं बिना आधार के था, पूर्ण तहा, ध्यानस्त, निरिक्षक सोचने लगा, ऐसे कैदी पर तो नजर रखना भी राश्रिय पाप है, दूसरे दिन उसने अपने नौकरी से राजिनामा दे दिया, एक दिन साधना मार्ग में कुछ बाधाय नि निरिसन किया, मैंने पूछा, आप कौन बोल रहे हो? उस स्वर ने प्रत्युत्तर दिया, मैं विवेकानन्द बोल रहा हूँ, दर्शन चाहिए? मैंने कहा, नहीं नहीं, आपका मार्ग दर्शन ही परियापत है, आति मानस यह शब्द प्रयोग आत्मिक स्तर पर आरोहन करन का मार्ग स्वामी विवेकानन्द जी ने मुझे दिखाया, उच्चस्तर की जागरुकता कार्यपधती का आकलन होने तक एक दो दिन नहीं, लगातार 15 दिन तक समाधिस्त विवेकानन्द जी ने मार्ग दर्शन किया, अमरावती के दादा साहिब खापरडे ने पत्र लिख कर मुझे प्रशन किया, अर्विन जी वासुदेव क्रशन के दर्शन के बारे में आपने आपके पुस्तक में उलेक किया है, क्या यह सच है, खापरडे जी यह वास्तव है, दादा सहाब एक दो दिन नहीं, लगातार 15 तीन माहिनों तक मधुसूदन का दर्शन होता ही रहा इतना ही नहीं, भगवान ने मुझे यह भी दुरुष्टांत दिया, अर्विन तुम तो निर्दोश शाबित होकर रिया होगे, किन्तो बारिंद्र और उल्हास करदत्त को अन्दमान भीजा जाएगा, वासुदेव क्रशन ने यह भी बताया, कि अभी तक अर्विन तुमन का परीग लांकर संपूर्ण मानवजाती का उन्नयन करना होगा, सरकारी वकील श्री नौर्टन थे, मेरे वकील धाहिरेवान एवं सयमी, काइदे पंडित, बारिस्टर, चित्तर अंजन दास, 131 दिन अलिपूर मॉम स्पोर्ट की पैरवी चलते रही, मामला प्रती दिन प् करते हुए, मैंने कहा, मैं कुछ भी निवेदन नहीं करूंगा, संपूर्ण मामला मेरे वकील देखेंगे, चार हजार कागजाद, स्पोटक पदार्थ, बॉम, रिवॉल्वर, जहलीले एसिड मिलाकर, तीन सो चार सो चीजों की पेशी की गई, दो सो छे साक्षिदार उपस्तित किये गई, लेकिन अपने प्रखर युक्तिवाद से, बैरिस्टर चित्तर अंजन दास ने सब की धज जया उड़ा दी, मेरे बचावार्थ, आड़ दन तक उनका भाषन चलता ही रहा, यूर ओनर, श्री आरबिंदो घोश, बॉम फेके अतिरे की नहीं, वे तो वेदानती राश्रवादी है, अपने देश बांधों को स्वराज का अर्थ समझाना यह गुना नहीं, आरबिंद देश बंधों ने अपनी प्रैक्टिस दाव पर लगाई, अपने अस्वस्त शरीर का भी ख्यान नहीं किया, स्वेम की घोड़ा घाड़ी भी भेज दी, पैसा जमा कर दिन रात मेरे रिहाई है तो उन्होंने कश्ट किये, देश बंधों चितरन जंदास के सारे श्रम ज्यायमूर्ती बीच क्राफ्ट ने 6 मई 1909 को मेरे निकट बरती, नलिनिकान गुप्त समवेत अन्य 15 लोगों की अलिपूर बॉम केस में र्याही की, दुर्भाग गिवश तिलक जी मंडाले के कारावास में बंधिस्त थे, बाहर आने के पश्चात, स्वातंत्र संग्राम क नेत्रुत्व करनी हेतु कटि बद्ध हो गया, कर्म योगिन या अंग्रेजी में और धर्म यह बांगला सप्ताहिक प्रारंब करने का नरने लिया, सिस्टर निवेदिता जान गई, काराग्रह से बाहर आये औरबिंदो घूश, राजकिय अरबिंद नहीं, बलकि योगी अ रचने लगे, सिस्टर निवेदिता को संभद्धित हल चलो का पता चला, उन्हाने मुझे संदेश भेजा, अरबिंद जी सतर करहिये, महानायक, महाकवी, महरश्री अरबिंद जी को कोटी-कोटी प्रणाम